अस्सलाम वालेकुम and welcome to JK study for civil services. मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ मैथ का सेकंड यूनिट जो कि है RATIO AND PROPORTION, जो कि एक इंपॉर्टेंट यूनिट है। मैंने पहले ही बोला था कि दो यूनिट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनका यूज़ हर किसी जगह होगा। उनमें से पहला जो था वो था परसेंटेज एंड सेकंड जो है वो है RATIO AND PROPORTION। तो सेकंड यूनिट से <clears throat> क्या हम पढ़ने जा रहे हैं और क्या एग्जाम अप्रोच रहेगा, क्या चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं, वो सारी वन बाय वन डिस्कस करेंगे। लेकिन एक चीज़ है जो मैं, मैंने परसेंटेज के कॉन्सेप्ट्स बताए हैं वो कंप्लीट है, लेकिन उसमें बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स अभी हम सॉल्व करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है या जो कि मॉक टेस्ट्स जो आपको देने हैं, तो वो सारे क्वेश्चंस मैं यहाँ पे एक एक दिखाऊंगा। हर वीक मैं एक प्रैक्टिस सेट उस पर लाऊंगा, इस पर भी लाऊंगा और वो हम कंटिन्यूसली सॉल्व करेंगे। उससे आप इन टच रहोगे with the percentage and RATIO AND PROPORTION, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर हम आगे जाके और कुछ सीखेंगे, बाकी यूनिट सीख पाएंगे अगर ये आपको क्लियर है तो। <clears throat> विदाउट वेस्टिंग टाइम पहले एक बात, अगर आपने jkstudy Civil Services का चैनल, ऑफिशियल चैनल जिस पे ये वीडियोस आ रहे हैं, आपका फ़ायदा हो रहा है, आप कुछ सीख रहे हैं जिनको अभी बेसिक सीखना है या एग्ज़ाम के लिए जाना है, प्रिपरेशन नहीं कर पा रहे हैं, उनको कुछ गाइडेंस चाहिए, तो हम कंटिन्यूअसली वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। उससे हमारा मोटिवेशन, हमें मोटिवेशन मिल जाती है और थोड़ा सा प्यार भी मिल जाता है, तो हम और मेहनत करेंगे। तो पहला दूसरा यूनिट जो यहाँ पे है that is RATIO AND PROPORTION। बता देता हूं मैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप कहीं भी जाओ, एज बेस्ड प्रॉब्लम्स में जाओ या मेंसुरेशन में जाओ या पार्टनरशिप में जाओ या आप मिक्सचर एंड एलिगेशन में जाओ, हर जगह जो मिलेगा आपको RATIO AND PROPORTION मिलेगा, जो मैं यहाँ पे मेथड्स सिखाने जा रहा हूँ, RATIO मेथड्स। तो क्या है RATIO AND PROPORTION? अगर मैं आपको सिंपली सिखा दूंगा, सिंपली बता दूंगा क्या है RATIO AND PROPORTION और क्या आपको डिस्कस करना है। तो अगर मैं यहाँ पे कोई नंबर लिखूंगा, चलो मैंने यहाँ पे बोर्ड लिखा है 0.1, अगर मैं यहाँ पे कोई नंबर 0.1 लिखूंगा, मैं आपको बताऊंगा, मुझे बताओ ये 0.1 बड़ा है या छोटा है। तो कुछ स्टूडेंट्स बताएंगे कि सर ये छोटा है, जो कि बिल्कुल गलत है। एक नंबर तब तक या एक क्वांटिटी तब तक बड़ी या छोटी नहीं होती जब तक मैं उसको किसी और चीज से कंपेयर ना करूं। अगर इंडिविजुअल एक लेंगे हम कोई चीज तो वो छोटा या बड़ा नहीं होता। मैं अपने आप को कंसिडर करूंगा, यहां आप नहीं बता सकते हो कि मेरी हाइट छोटी है या ज्यादा है, मेरी हाइट कम है या ज्यादा है। अगर मैं अपने राइट साइड में किसी ऐसे पर्सन को बिठा दूं जिसकी हाइट मुझसे ज्यादा है तो मेरी हाइट क्या हो गई, छोटी हो गई। अगर मैं अपने लेफ्ट साइड में किसी छोटे बंदे को बिठा दूं तो मेरी हाइट क्या हो गई, ज्यादा हो गई। तो it all depends on the comparison कि एक क्वांटिटी बड़ी है या छोटी है, ये सब किस चीज पे डिपेंड करता है, कंपैरिजन पे डिपेंड करता है। तो RATIO भी एक कंपैरिजन ही है, बिल्कुल जी हाँ।
RATIO भी जो है वो क्या है, कंपैरिजन है। लेकिन RATIO में हम कैसे कंपेयर करते हैं और किन चीजों को कंपेयर करते हैं ये आपको यहां पे सीखना है। मैं आपको बताने जा रहा हूं एक एग्जाम्पल जिससे आपको क्लियर होगा। अगर यहां पे मैं एक स्टिक लूं, ये स्टिक ना तो छोटी है ना बड़ी है। अगर मैं यहां पे इससे बड़ी स्टिक लूंगा तो ये स्टिक जो है ये अब छोटी बन गई, लेकिन अगर मैं इससे छोटी स्टिक लूंगा तो ये स्टिक बड़ी बन गई। ये छोटा बड़ा तब बनता है, तब डिफाइन होता है जब हम दो चीजों या दो से ज्यादा चीजों को कंपेयर करें। तो कंपेयर करने के लिए क्या हम करते हैं, किस तरह हम कंपेयर करते हैं, लेमैन कंपैरिजन क्या है और आपका अप्रोच क्या है कंपेयर करने का, जो कि आपको पढ़ना है RATIO and PROPORTION में। मैं यहां पे एग्जांपल लेता हूं एक। ए जो है, मैंने दो पर्सन्स लिए हैं, एक का नाम ए है और दूसरे का नाम बी है। ए का जो मास है, वेट है, ए का जो वजन है वो कितना है, 20 केजी है, और बी का वजन जो है वो 40 केजी है। बिल्कुल बेसिक से समझा रहा हूं, सबको पता भी होगा या किसी को पता नहीं होगा उसको भी साथ लेके चलना है। तो ये उनके लिए है ये लेक्चर जिनको लगता है कि हमें बेसिक से सीखना है, और ये सीरीज है उनके लिए है जिनको बेसिक से टॉप तक सीखना है, सारा कुछ सॉल्व करना है। तो ए का वेट जो है 20 केजी है, बी का वेट जो है 40 केजी है। तो आप मुझे बताइए कंपैरिजन कैसे होता है, आप मुझे बताइए ज्यादा वेट किसका होगा। आप डेफिनेटली आंसर दोगे सर बी का वेट ज्यादा है। क्यों? क्योंकि ये है 40 केजी और ए 20 केजी है। Definitely you are right, B का वेट ज्यादा है। लेकिन अगर आप कोई पूछेगा, क्वेश्चन बदल रहा है, कोई आपसे पूछेगा कि बी का वेट ए से कितना ज्यादा है, कितना ज्यादा है, तो क्वेश्चन की मेथोडोलॉजी बदल, बदल गई, क्वेश्चन का नेचर बदल गया। अभी तक क्वेश्चन था कि किसका वेट ज्यादा है, आपने बोला B is greater than A, B का वेट ए से ज्यादा है। मैंने क्वेश्चन बदल दिया, मैंने पूछा बी का वेट कितना ए से ज्यादा है, क्योंकि आपने ही बताया ना ज्यादा है। तो आपने क्या किया, आपने सब्ट्रैक्शन की करी, यहां पे बी माइनस ए निकाला, और जो वहां पे उन दोनों सब्ट्रैक्शन करके जो डिफरेंस आती है, remember subtraction is the operation, difference is the result there. जो सब्ट्रैक्शन करके वहां पे डिफरेंस आई, उस डिफरेंस को आपने क्या कहा, आपने कहा वो 20 आई, 40, B minus A, B है 40, ए है 20, 40 माइनस 20 क्या आया यहां पे, 20 केजी आया। तो बताया आपने कि बी का वेट ए से 20 केजी ज्यादा है। बिल्कुल बी का वेट ए से कितना ज्यादा है, 20 केजी है। लेकिन इसी कंपैरिजन को, इसी एग्जाम्पल को मैं एक और तरह से डिफाइन करने जा रहा हूं, आपको बस ध्यान रखना है। और जिस तरह से मैं डिफाइन करूंगा उस डेफिनेशन का एंड ही बनेगा, वो डेफिनेशन ही आपको पहुंचाएगी RATIO पर, और RATIO आपको पहुंचाएगा RATIO and PROPORTION पर। तो ध्यान रखिएगा, मैं अब क्वेश्चन यही है, क्वेश्चन यही है, एग्जाम्पल यही है, सेटअप यही है, लेकिन मैंने कहा, मैं भी कंपैरिजन, मुझसे भी किसी ने पूछा कि बी का वेट ए से कितना ज्यादा है, आपने निकाला, यहां पे आपने डिफरेंस करी, आपने 20 बताया, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने देखा कि बी का है 40, ए का है 20। सो अगर मैं 20 ए के वेट को टू से मल्टीपल करूंगा, ट्वेंटी इंटू टू तो वो बी का वेट बनता है, तो वो बनता है फोर्टी। देखिएगा फिर से समझिएगा मैं क्या बता रहा हूं। मैंने अब जब कंपेयर किया इन दोनों के दरमियान, मैं जब डिफरेंस निकालने की कोशिश करता हूं लेकिन मेथोडोलॉजी डिफरेंट है। मैंने क्या सोचा, मैंने कहा ए का वेट है ट्वेंटी के जी, बी का है फोर्टी। अगर मैं ए के वेट ट्वेंटी को टू से मल्टीपल करूं तो बी का वेट बनता है, वही मैंने यहां पे लिखा है, ये आप देख लीजिए, वही मैंने यहां पे लिखा है B is equal to twice A, B is equal to twice A. इसका मतलब है बी का जो वेट है वो टू मल्टीप्लाइड बाय ए है। बी कितना है, बी हम देखेंगे यहां पे टू है, टू इंटू ए का वेट था twenty, two into twenty becomes forty, जो कि बी का वेट है। तो मैंने इस तरह निकाला और आपने क्या किया फिर, आपने किया और आपने इसी को थोड़ा बहुत मॉडिफाई लिखा। ए यहां से मल्टीपल है, बचपन से आप इधर उधर टर्मों को करते आ रहे हो। अगर यहां से कोई टर्म मल्टीपल है राइट साइड से तो मैं लेफ्ट साइड में उसको लाऊंगा तो क्या बनेगा, राइट से मल्टीपल है लेफ्ट में लाऊंगा तो डिवाइड होगा, डिवाइड होगा। अगर डिवाइड होता है, बी यहां से ए यहां से मल्टीपल है, यहां लाया मैंने उसे तो डिवाइड होगा। यहां बचा था टू, जिसको कोई डिवाइड ना हो मैं वन लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं। So B divided by A is equal to two divided by one. यहां तक समझ आ गया होगा आपको। B divided by A is equal to two divided by one. यहां से मैं, मुझे था B equal to twice A, A को बस यहां लाया, टू को वन से डिवाइड किया, उससे कुछ नहीं होगा। So B by A, B by A is two is two by one. So इसी को मैं लिखता हूं बी और ये दो, दो डॉट बनाता हूं जिसको हम पढ़ते हैं is to, is to पढ़ते हैं हम। ये दो डॉट जो यहां पे बने हैं इनको बोलते हैं is to. सो यही बी बाई ए जो है इसको मैं लिख, इसको मैं ऐसे भी पढ़ सकता हूं B is to A, B is to A equal to two by one जो था इसको पढ़ूंगा two is to one. Is to मतलब दो डॉट, ये डिवाइड आपको रिप्लेस करना है दो डॉटों से और ए लिखना है B by A, B by A अगर होगा मैं यहां पे दिखाता हूं इक्वल टू, ये आप लिख सकते हो ऐसे B is to A. So दो डॉट जो है इसको क्या कहते हैं, is to कहते हैं। तो मैंने अब क्या कहा, अब समझिए यहां पे इसका मतलब क्या है। बी है टू, ए है वन, मतलब B is twice A, B is twice A. अगर ए है ट्वेंटी तो बी है फोर्टी, अगर ए टेन है तो बी कितना है ट्वेंटी है, अगर ए थर्टी है तो बी ट्वाइस है उसका सिक्सटी है, अगर ए फिफ्टी है तो बी उसका ट्वाइस है हंड्रेड है। तो मैंने क्रोनोलॉजी ही बदल दी यहाँ पे, मैंने लैंग्वेज ही बदल दी यहाँ पे। मैंने क्या कहा, मैंने एक डिसेंट वे में कहा हाँ कंपेरिजन है, बी का वेट ए से ज्यादा है लेकिन कितना ज्यादा है, बी is twice ए, शाबाश, B is twice A. So ये जो मैंने यहां पे कंपेरिजन किया, आपने यहां पे सब्ट्रैक्शन लगा के कंपैरिजन किया था, मैंने डिवीजन लगा के कंपैरिजन किया। और this comparison is termed to be the ratio. So ratio is nothing but in ratio you are determining one thing in terms of the another thing. That means something A is n times B, something is n times something different. So <coughs> दो क्वांटिटीज को रिप्रेजेंट करने के लिए, एक क्वांटिटी को दूसरी क्वांटिटी में लिखने के लिए जो यहां पे आपको जरूरत पड़ता है, that is the ratio. ये एक क्वांटिटी को दूसरी क्वांटिटी में रिप्रेजेंट करके देगा और यही होता है RATIO, जिसमें हम टाइम्स ऑपरेशन यूज करते हैं। A is 3 times, A is 4 times, A is 5 times, 1 by half B, तो ऐसे हम लिखते हैं, it is called the ratio. एक और एग्जांपल लीजिए, फर्स्ट आमिर सैलरी is 5000। एक पर्सन है आमिर, उसकी सैलरी है 5000। एज पे किसी पे भी प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि ये यूनिवर्सल है, RATIO एंड PROPORTION हर जगह दिखेगा। आमिर सैलरी इज 5000, सलमान दूसरा बंदा है उसकी सैलरी है 15,000। मैं आपको बताऊंगा ज्यादा किसकी है, आप बताओगे सलमान जो है उसकी सैलरी आमिर से ज्यादा है। मैं बताऊंगा कितनी है, आप फिर से सब्ट्रैक्शन करोगे, नहीं सब्ट्रैक्शन नहीं करनी है क्योंकि RATIO पढ़ रहे हैं ना। तो आपने क्या कहा, आपने कहा आमिर की सैलरी 5000 है, सलमान की सैलरी 15,000 है। अगर मैं आमिर की सैलरी को 3 से मल्टीपल करूंगा, 5000 इंटू 3 15,000 सलमान की सैलरी बनती है कि नहीं है। तो वही मैंने लिखा Salman salary is equal to 3 times Aamir salary. तो 3 टाइम अगर मैं आमिर की सैलरी को मल्टीपल 3 से करूंगा तो सलमान की सैलरी बनती है। So this is Aamir by Salman. यही मैंने ये आमिर इसको यहां लिया, Aamir by Salman is 3 is to 1। That means Aamir की सैलरी अगर 1 है, सलमान की 3 है। आमिर की सैलरी जो है अगर 2 है, इसकी 6 है। सिंपली इन जनरल कह सकते हैं आमिर की सैलरी जो है, सॉरी सलमान की सैलरी जो है वो 3 टाइम्स आमिर सैलरी है, 3 टाइम्स आमिर सैलरी है। इसी को मैंने रिप्लेस किया इस डिवाइड को, तो S is to A, Salman is to Aamir, इन दोनों की सैलरीज का ratio 3 is to 1। This is term to be the ratio, this is term to be the ratio. बिल्कुल। तो अब प्रोपोर्शनैलिटी क्या होती है, हमारा टॉपिक जो है वो RATIO नहीं है, वो RATIO एंड प्रोपोर्शनैलिटी है। रेशियोज इन PROPORTION हम क्या होते हैं, क्या होते हैं रेशियोज इन PROPORTION, तो ये मैं यहां पे इरेज करूंगा। अगर आपको समझ आया हो तो बिल्कुल लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पे जो इक्वालिटी ऑफ रेशियोज है, equality of ratios that means दो RATIO कब इक्वल होते हैं, आपको न्यूमरेटर, जो न्यूमरेटर दो टर्म्स का है वो डिफरेंट नहीं हो सकता है, डिनोमिनेटर डिफरेंट नहीं हो सकता है, लेकिन RATIO इक्वल हो सकते हैं। ये है ब्यूटी ऑफ द रेशियोज। कैसे, मैं लिखूंगा यहां पे 1/4 और दूसरा लिखूंगा 2/8। क्या मैं यहां पे इक्वालिटी लगा सकता हूं? ये मुझे आप चेक करके दीजिए, क्या मैं इक्वालिटी लगा सकता हूं? बिल्कुल लगा सकता हूं। क्यों? 1 इक्वल टू 2 नहीं, ये ठीक नहीं है, 1 2 के बराबर नहीं है। डिनोमिनेटर चेक कीजिए, 4 8 के बराबर नहीं है, लेकिन ये दोनों, इन दोनों का RATIO जो है, इन दोनों का डिवीजन जो है वो किसी कांस्टेंट के बराबर है, से के।
मतलब अगर मैं यहां पे टू से करूंगा, two into one is two, two into four, तो ये भी बनता है one by four. One by four नहीं था, टू बाई एट था। मैं कुछ और भी लिख सकता था, फोर बाई सिक्सटीन भी लिख सकता था, वो भी वन बाई फोर ही है। Four into one, four into four is sixteen, तो वन बाई फोर बनता है। तो यहाँ पे ये जो सारे रेशोज है ये एक दूसरे के बराबर है। यहाँ पे आइए इक्वालिटी ऑफ रेशोज, जब रेशोज एक दूसरे के बराबर हो, दो या दो से ज्यादा रेशोज कुछ भी हो एक दूसरे के बराबर अगर हो, two by seven, four by fourteen, क्या ये बराबर है? बिल्कुल बराबर है। क्यों? क्योंकि ये जाएगा दो से दो बार, ये जाएगा दो से सात बार, तो टू बाई सेवन बनता है कि नहीं है? इक्वालिटी है यहाँ पे। ये आप चेक कीजिए, आप चेक कीजिए, आठ से आठ से दो बार जाएगा सिक्सटीन, आठ से सात बार जाएगा फिफ्टी सिक्स, तो टू बाई सेवन ये भी है ना। तो ये जो रेशोज यहाँ पे है, तीन रेशोज जो आपके पास है ये इक्वल है। However individual terms, numerators denominators individually they are not equal, लेकिन RATIO जो है complete this set is equal to this, it is equal to this, so this is term to be the ratios in proportion. So ratios जब इक्वल होते हैं तो we are saying that ratios in proportion. लिखते कैसे हैं? अगर आपको ए बाई बी है equal to C by D, for example, for example बताता हूं, ए बाई बी आपको लिखते हो ए is to be, तो सी बाई डी लिखते हो आप सी is to D, तो ये है RATIO। ये इक्वालिटी है ना, ये proportionality, this ratio is equal to this, ये ठीक है, लेकिन रेशोज are in proportion मतलब रेशोज आर इक्वल, तो प्रोपोर्शनैलिटी आप फोर डॉट से रिप्रेजेंट करोगे। This is ratios are in proportion, A is to B is equal to C is to D, ratios are in proportion. तो ये आपका RATIO and proportionality है। What do you mean by how to define the ratios and when ratios are termed to be in proportion and they are equal, they are termed to be in proportion. So next question पे आएगा, बिल्कुल बेसिक से समझा रहा हूं मैं, तो क्वेश्चन समझिएगा। आपके पास a by b है five is to seven, b by b c है सेवन is to eight, शाबाश, a is to b है आपके पास फाइव is to seven, आपके पास b is to c है b is to seven, c है सेवन is to eight. तो आपको क्या पूछ रहा है? आपको पूछ रहा है A is to B is to C। पहले मैं बताऊंगा आपको क्या करना होता है। आपको A is to B is to C लिखना होता है। डायरेक्टली मैं एग्जाम अप्रोच पर ही आ रहा हूं। आपको इन दोनों में कॉमन टर्म ढूंढनी होती है, बिल्कुल कॉमन टर्म इनमें ढूंढनी होती है। जो यहां पे कॉमन टर्म होगी, आपको A is to B is to C लिखना है ना, कॉमन टर्म। ये रेसिप्रोकल रेशोज क्वेश्चन आ जाता है, लैब असिस्टेंट एग्जाम जब हुआ था तो वहां आया था, टीचर एग्जाम में पूछा गया था इस पे क्वेश्चन। तो ये आप देखिएगा, बी और बी, ये मतलब कॉमन है, A is to B, B is to C, तो बी इन दोनों में कॉमन है। जो कॉमन दिया गया हो, जो कॉमन दिया गया हो, अगर यहां पे भी वो कॉमन हो, वो कॉमन टर्म सेम हो, कॉमन टर्म बी है, अगर बी इन दो रेशोज में सेम हो तो RATIO एज इट इज लिखना है आपको, कोई चेंज नहीं लानी है, डायरेक्टली आप RATIO लिख सकते हो। लेकिन, लेकिन अगर ये डिफरेंट है, अगर कॉमन टर्म दो रेशोज या तीन रेशोज या चार रेशोज में डिफरेंट है, तो तब आप क्या करोगे, एक काम करना है आपको, उस वक्त क्या करना है, कॉमन टर्म सेम ये बनानी है, उसके बाद आपको RATIO लिखना है। तो किसी भी हाल में कॉमन टर्म आपको सेम बनानी है। कभी आपको कॉमन टर्म वही से सेम होगी जैसे इस एग्जाम्पल में है, कभी नहीं होगी, लेकिन आपको बनानी है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कराऊंगा, लास्ट में एक ट्रिक दिखाऊंगा। कॉमन टर्म सेम हो या ना हो, आपको पांच नंबर्स का छह नंबर्स का RATIO लिखना हो, आप डायरेक्टली लिख सकते हो without wasting the time, without calculating this thing. So आप ध्यान रखिएगा यहां पे मैं क्या बता रहा हूं। यहां पे कॉमन टर्म बी है ना, बी यहां पे कितना है, सेवन है, A is to B, A है ये, बी है ये, तो यहां पे सी है ये, sorry B is to C, B है ये, सी है ये, तो यहां पे भी बी सेवन है, यहां पे भी बी सेवन है। So A is to B is to C, इन तीनों का RATIO क्या होगा, एज इट इज लिख दो, फाइव है, उसके बाद कॉमन टर्म है ना ये सेवन है, तो एट है, तो ये इस चीज का आंसर, ये इस चीज का आंसर। Question is completed. अगर अब क्वेश्चन होगा जो मैंने दिया है, next question, A is to B, A is to B किसके बराबर है, टू इज टू थ्री है, B is to C, B is to C, B is to C किसके बराबर है, चलो यहां पे मैं लिखता हूं, आपको समझ भी आएगा। बी इज टू सी किसके बराबर है, सिक्स इज टू एट। तो कॉमन टर्म क्या है, कॉमन टर्म बी है, बी है कॉमन टर्म, ये है कॉमन टर्म। अगर कॉमन टर्म सेम है RATIO को ऐसे ही लिख लीजिएगा, ए इज टू बी आप सी डायरेक्ट लिख सकते हो। लेकिन क्या कॉमन टर्म सेम है यहां, यहां बी सी किसके बराबर है, थ्री के बराबर, यहां बी सिक्स के बराबर है, तो कॉमन टर्म सेम नहीं है। क्या बोला था मैंने, अगर कॉमन टर्म सेम नहीं होगी, अगर कॉमन टर्म सेम नहीं होगी तो कॉमन टर्म को सेम बनाओ। कैसे बनाओगे, ये आपका क्वेश्चन था कि कैसे बनाएं। बनाना तो ठीक है, इन दोनों की डिफरेंस देख लीजिए, इन दोनों में डिफरेंस वन की है, इन दो में डिफरेंस थ्री और टू में कितनी डिफरेंस है, वन है ना, एट और सिक्स में कितनी डिफरेंस है, टू है। जो यहां डिफरेंस है उससे इन दोनों को मल्टीपल करो, जो यहां डिफरेंस है उससे इन दोनों को मल्टीपल करो और RATIO को नया लिख दो। नया RATIO जो आएगा उसमें कॉमन टर्म सेम होगी ही होगी और एज इट इज लिख दो, कंप्लीट हो गया। तो क्या करना है, शाबाश, यहां पे ध्यान रखोगे आप, ए इज टू बी है ना, ये क्या था, ये था टू इज टू थ्री। तो यहां पे जो डिफरेंस है, यहां पे इन दोनों के दरमियान डिफरेंस टू है, उसको मल्टीपल करो यहां, तो ए इज टू बी नया कितना बनेगा, two is to two is two is to two is four, तो टू इंटू थ्री इज सिक्स। इसको यहां भी मल्टीपल टू से किया, यहां भी मल्टीपल टू से किया, तो ए इज टू बी बन गया four is to six, two into two three is to two six.
तो अब जो यहां पे है, यहां पे बी इज टू सी, जो इन दोनों में ए और बी में डिफरेंस है उसको यहां से मल्टीपल करो तो आपको यहां पे आएगा। टू और थ्री के दरमियान वन डिफरेंस थी, वो यहां मल्टीपल करो तो वन से मल्टीपल करने पर तो कुछ चेंज नहीं होगा, तो सिक्स इज टू एट बनेगा। सिक्स इज टू एट था, six into one is six, eight into one is eight लिख दिया। अब इन दोनों में कॉमन देखो, बी कॉमन है ना, यहां पे बी है सिक्स, यहां पे बी है सिक्स, तो कॉमन टर्म अगर सेम है तो RATIO को एज इट इज लिख दो। ये है ए आपका फोर, बी है आपका सिक्स और सी है आपका एट, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन सॉल्व सिंपली। लेकिन मैं इस तरह रेकमेंड नहीं करूंगा, हालांकि बहुत इजी, बहुत शॉर्ट मेथड मैंने बताया कि इन दोनों को कॉमन करो, लेकिन अगर मैं तीन चार रेशोज दूंगा ना तो वहां पे डिफिकल्ट दिखेगा आपको, ये बिल्कुल डिफिकल्ट लगेगा। मैं रेकमेंड ही नहीं करता हूं ये, मैं इससे आगे आपको सिखा दूंगा, यूनिवर्सल ट्रिक सिखा दूंगा, लेकिन उससे पहले आपको ये सब सीखना है कि क्या एक्चुअल में क्या करते हैं, ये सब इमेजिन करके ही आप वहां तक पहुंचोगे, डायरेक्ट नहीं पहुंचोगे। सो ये है, यहां पे हम आगे बढ़ेंगे रेसिप्रोकल्स पर। तो क्वेश्चन देखिए इस पर, A is to B is five is to six, B is to C is nine is to eleven, find A is to B is to C। जो प्रीवियस क्वेश्चन था बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है, लेकिन अब मैं आपको अप्रोच डिफरेंट दिखा रहा हूं, जो अप्रोच हर जगह वर्क करेगा और बहुत ही सिंपल है। तो यहां पे देख लीजिएगा, मैंने ब-, बताया था कि कॉमन टर्म चेक करो, अगर कॉमन टर्म सेम है, अगर कॉमन टर्म सेम है तो RATIO एज इट इज लिख दो, अगर सेम नहीं है तो बनानी है सेम। क्या करोगे, A is to B, B यहां पे है सिक्स, बी यहां पे है नाइन, तो डिफरेंट है, या तो आपको इन दोनों में डिफरेंस देखनी है, इन दोनों में डिफरेंस देखनी है, यहां की डिफरेंस से यहां मल्टीपल, यहां की डिफरेंस से यहां मल्टीपल, कॉमन टर्म सेम आएगी तो RATIO लिख दो। लेकिन अब दूसरा मेथड सिखाने जा रहा हूं मैं आपको, क्या करना है, डायरेक्ट लिखो A is to B is to C, जो क्वेश्चन मांग रहा है A is to B is to C। तो पहले क्या दिया गया है, ए इज टू बी दिया गया है five is to six, five is to six दिया गया है ना, बी इज टू सी दिया गया है नाइन इज टू इलेवन, नाइन और ये इलेवन। अब जो ब्लैंक्स है, अब जो ब्लैंक्स है यहां पे स्पेसेस जो है उनको फिल करना है। अरे उनको फिल करने का तरीका क्या है, मसला क्या है, कोई साइंस नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई टफ मैथमेटिक्स नहीं है। जो यहां पे है उसको आगे ले जाओ सिक्स, जहां पे वैकेंसी है ना, जो इसके नजदीक है इसी लाइन में नाइन है ना, तो यहां पे लिख दो, बात खत्म। इनको मल्टीपल करो आपस में, जो आएगा वो RATIO है। Five into nine is forty five, six into nine is fifty four, और यहां पे क्या बनता है six to eleven is sixty six. तो ये देख लीजिए, अगर कैंसिल होता है तो ठीक है, अगर नहीं तो ये है आपका answer A is to B is to C. Without balancing the terms, without balancing the common term आप निकाल सकते हो।
उस तरह कीजिए या इस तरह कीजिए, आपकी मर्जी, मैंने सिखा दिया क्या करना है। मैं और एक एग्जांपल इस पे ले आता हूं और इससे थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड, आप उस पे खुद ट्राई कीजिएगा। जो मैंने इससे पहले मेथड बताया वो भी ट्राई कीजिए, और जो ट्रेडिशनली आप सीखते थे टेंथ में, सेवन्थ में, सिक्स्थ में, एट्थ में, वो भी कीजिए, और जो अब मैं दिखा रहा हूं वो भी कीजिए। क्वेश्चन देखिए, P is to Q is two is to three, Q is to R is four is to five, R is to S is six into seven, and you have to find P is to Q is to R is to S. यहां पे आप RATIO बैलेंस करके देख लीजिएगा। यहां पे Q है, Q है, इन दोनों में कॉमन टर्म है Q Q, तो Q यहां पे 3 है, यहां पे क्या है 4 है, तो डिफरेंस है, डिफरेंट है तो बैलेंस करनी पड़ेगी। लेकिन जब आप इन दोनों को बैलेंस करोगे तो वो यहां पे बिगड़ेगी कि नहीं बिगड़ेगी, फिर तो आपको थोड़ा बहुत अप्रोच बदलना होगा, क्या करना होगा वो भी मैं सिखा दूंगा। आर यहां पे है, आर यहां पे, यहां पे आर है 4, यहां पे 6 है, तो अब जब आपको इन दोनों को बैलेंस करोगे तो जो पहले आपने बैलेंस किया था वो बिगड़ जाएगा। तो इस तरह इसको नहीं करना है। एक और अप्रोच है वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में सिखा दूंगा, लेकिन अभी यूनिवर्सल ट्रिक सीख जाओ। P is to Q is to R is to S, बहुत ही मजेदार ट्रिक है, सीख जाओ। यहीं पे P is to Q दिया गया है ना, पहले P is to Q दिया गया है, किसके बराबर दिया गया है, टू is to three, तो लिखो यहां पे यार two is to three, two is to three दिया गया है। Q is to R, ये सेकंड लाइन लिखना, Q is to R four is to five, Q is to R is four is to five, शाबाश। R is to S दिया गया है कितना, सिक्स is to seven, ये है लाइन नंबर थर्ड। तो अब आपको ब्लैंक्स है, ब्लैंक्स को फिल करना है। ब्लैंक्स को कैसे फिल करना है, यहां पे जो है ना 3, इसको आगे ले जाओ, जितनी ब्लैंक्स है लिखते जाओ 3 3। यहां पे ब्लैंक है 4 है ना, यहां पे तो 4 लिखो, यहां पे ब्लैंक है 5 है, यहां पे तो 5 लिख दो, यहां पे ब्लैंक है 6 लिख दो, 6 लिख दो, बात खत्म। मल्टीपल करके देखो आंसर आ जाएगा यहां पे आपका 6 into two is twelve, twelve into four is forty eight, is three into four is twelve, twelve into six, twelve into six seventy two is five into six is thirty, thirty into three is ninety, is five into seven is thirty five into three is one hundred five. This is your required ratio. This is P is to Q is to R is to S. So ये है आपका answer. Without calculating the long step, without balancing the middle term, without balancing the common term, you can solve the question. But the approach must be like this. अगर ये अप्रोच आप सीख जाओगे तो क्वेश्चन करोगे। अब आप बोलोगे कि सर क्या यही क्वेश्चन आते हैं? अरे भाई वर्ड प्रॉब्लम आएगी कोई RATIO पे, वर्ड प्रॉब्लम आएगी, लास्ट में आपको वर्ड जो है डिकोड क्वेश्चन करके तो यही करना होता है, और क्या करना होता है। तो ये आपको सीखना है यहाँ पे।
तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, यहाँ पे find the compound ratio. Compound ratio कहीं पे टर्म आपको मिल सकती है एग्जाम में, इसलिए मैं ये, ये क्वेश्चन लाया। कंपाउंड RATIO इसको मैं डायरेक्टली बताऊंगा कैसे सॉल्व करोगे। फाइंड द कंपाउंड RATIO, जहां पे भी आपको कंपाउंड RATIO मिलेगा क्या करोगे, कंपाउंड RATIO किस किस का है, three is to two, four is to three, five is to seven. तो आपको कंपाउंड RATIO करना है ना। पहली टर्म जो फर्स्ट टर्म है, आपको यहाँ पे तीन ग्रुप्स दिए गए हैं, तीन पेयर्स, 1 2 एंड 3। जो इन तीनों पेयर्स की जहां पे कंपाउंड RATIO, कंपाउंड RATIO डायरेक्टली कैसे सॉल्व करोगे, जो इन तीन ग्रुप्स, चार ग्रुप्स, पांच ग्रुप्स, जितने भी ग्रुप दिए गए हो, इनकी जो फर्स्ट टर्म है वो लिखो 3, इसमें 3 फर्स्ट टर्म है, इसमें 4 है, 4 और इसमें है 5। तो इनको आपस में मल्टीपल करो, इनको आपस में मल्टीपल करो, इज टू कंपाउंड RATIO बोलना है ना। अब सेकंड टर्म लिखो 2, इसकी सेकंड टर्म 3 इंटू इसकी सेकंड टर्म 7। तो पहले देखो कि कुछ कैंसिल मत होता है, बिल्कुल होता है ना कैंसिल। 3 यहां और 3 यहां जाएगा, 2 यहां और 2 से 2 बार जाएगा, 2 इंटू फाइव इज टेन और यहां बचता है 7। 10 is to 7 is the compound ratio of this question. So this is how to change your approach. Ratio and proportion हो, percentage हो, कुछ भी हो, approach बदलना है, question को solve करना है within a short period of time. लेकिन, लेकिन ट्रिक डायरेक्ट नहीं चलती है, पहले कंसेप्ट सीखना है। जैसे मैंने बताया था कि बैलेंस कैसे RATIO को करते हैं, RATIO क्या है, PROPORTION क्या है, उसके आफ्टर आप कुछ भी सॉल्व कर सकते हो। Thank you and wait for the next lecture.